On Israel on October, according to Israel, third of whom is Jerusalem calls to end nearly until those responsible. In Tel Aviv, protesters blocked Israel on Sunday for nearly 11 on Israel on October according to Israeli tallies.
Israel और hamas में तनातनी बढ़ती जा रही है। gaza पट्टी में 6 बंधकों के शव मिलने के बाद Israel के लोगों ने गुस्सा जाहिर किया। इसके विरोध में Israel में हजारों लोगों ने रैली निकाली, जिससे पूरे देश में आक्रोश फैल गया।
About a third of whom Israeli officials estimate have died.
तेल अवीव में रविवार शाम लाखों लोग प्रदर्शन के लिए जुटे थे।
Israeli media estimated up to 500,000 people demonstrated across Jerusalem strike on Monday.
लोगों ने प्रधानमंत्री benjamin netanyahu पर hamas में बंधक बनाए गए लोगों की रिहाई के लिए पर्याप्त कदम नहीं उठाने का आरोप लगाया।
Netanyahu, who faces growing calls to end nearly 11 will not rest until those responsible killed.
Israeli सेना ने कहा कि दक्षिणी gaza के rafah में शनिवार को उन्हें 6 शव मिले। इनमें एक अमेरिकी नागरिक भी शामिल था। टाइम्स ऑफ Israel की रिपोर्ट के अनुसार विरोध प्रदर्शन में 3 lakh से ज्यादा लोग शामिल हुए थे।
Israeli media estimated up to 500,000 people demonstrated
लोगों ने 6 शवों के प्रतीक के तौर पर 6 ताबूत रखे थे। हजारों लोगों ने प्रधानमंत्री netanyahu के घर के बाहर भी हंगामा किया।
in Tel Aviv. Police officers clashed with demonstrators as they urged them to stop blocking traffic.
हालांकि कुछ मीडिया Reports में 5 लाख से ज्यादा लोगों के जुटने का दावा किया गया है।
In Jerusalem, protesters blocked streets and demonstrated outside. They blamed the Israeli government for the deaths because of its refusal to sign a ceasefire deal.
Israel के लोगों ने PM Benjamin Netanyahu पर बंधकों की रिहाई के लिए ठोस कदम नहीं उठाने का आरोप लगाया। प्रदर्शनकारी सीज फायर और बाकी बचे बंधकों की रिहाई की मांग कर रहे थे।
Massive protests swept Israel on Sunday after the death of 6 hostages in Gaza protest.
अगर ये समझौता होता तो बंधकों को छुड़ाया जा सकता था, लेकिन netanyahu राजनीतिक वजहों से समझौता करना नहीं चाहते।
Netanyahu, who faces growing calls to end nearly 11 months of war, to secure a ceasefire deal that in Gaza now be held for nearly 11 months.
सरकार के खिलाफ लोग रात भर प्रदर्शन करते रहे। कई highway जाम कर दिए गए। वे सरकार के खिलाफ नारे भी लगा रहे थे। उन्होंने सरकार से युद्ध विराम की मांग की ताकि बंधकों को जिंदा वापस लाया जा सके।
Israeli media estimated up to 500,000 people demonstrated across Jerusalem.
वहीं Israel के मजदूर संघ ने देश भर में हड़ताल का भी ऐलान कर दिया। इसकी वजह से इंटरनेशनल एयरपोर्ट बेन गुरियन भी प्रभावित है। वहीं 6 बंधकों के शव मिलने के बाद Israel के रक्षा मंत्री Yoav Gallant अपनी ही सरकार से नाराज हैं।
Israel will not rest until those responsible are killed. Hamas officials blamed the Israeli government.
उन्होंने कहा कि सरकार बंधकों को मुक्त कराने के बजाय सीमा पर कब्जा करने को प्राथमिकता दे रही है। उन्होंने कहा, अगर ऐसा ही चलता रहा तो बाकी बंधकों को कभी आजाद नहीं करा पाएंगे। करीब 11 महीनों से बंधक बने रहने के बाद उनकी हत्या से पूरे देश में दुख और गुस्सा है।
Estimated up to 500,000 people demonstrated across Jerusalem, Tel Aviv and other cities.
ज्यादातर Israeli इसके लिए Benjamin Netanyahu को दोषी ठहरा रहे हैं। लोगों का कहना है कि राजनीतिक कारणों की वजह से netanyahu बंधक समझौता नहीं कर रहे हैं।
Demanding Prime Minister Benjamin Netanyahu to immediately free the nearly 1,000 hostages.
प्रदर्शन कर रहे लोगों ने बाकी बचे बंधकों की रिहाई के लिए युद्ध विराम की मांग की।
About a third of whom Israeli officials estimate have died.
लोगों ने कहा कि हम बचे बंधकों को जिंदा वापस चाहते हैं।
Jefferson blamed Netanyahu for target.
प्रदर्शनकारी बंधकों के सम्मान में देश का झंडा, पीले रिबन और मारे गए 6 बंधकों से माफी मांगने वाली तख्तियां हाथों में लिए हुए थे। टाइम्स ऑफ Israel से तेल अवीव के रहने वाले श्लोमित हकोहेन ने कहा, सरकार अपने बचाव के लिए ये कर रही है, बंधकों की रिहाई के लिए नहीं। अब हम उन्हें बताना चाहते हैं कि रुक जाओ। दूसरी तरफ Israel के सबसे बड़े व्यापार संघ हिस्ताद्रुत ने gaza में 6 बंधकों की हुई मौत के बाद सोमवार को हड़ताल घोषित कर दी। स्वास्थ्य, परिवहन और बैंकिंग जैसे क्षेत्रों के करीब 8 लाख कर्मचारी इस संघ के सदस्य हैं। इस हड़ताल का मकसद बंधकों की रिहाई के लिए सरकार पर दबाव बनाना है।